आज हम chapter 2 में miscellaneous exercise स्टार्ट कर रहे हैं। इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपके लिए, principal value of tan inverse minus one is. क्या पूछ रहा है आपसे ये कि टेन इनवर्स माइनस वन की प्रिंसिपल वैल्यू क्या होगी। प्रिंसिपल वैल्यू मतलब रेंज क्या होगी उसकी, ठीक है ना। देखो इधर, और आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, है ना। देखो इधर क्या है आपके पास क्वेश्चन, टेन इनवर्स माइनस वन। तो देखो इधर सबसे पहले अगर हम इसको देखें तो इनवर्स में क्या रहा है आपके पास, माइनस का साइन आ रहा है। आपने पढ़ा था कि जब भी इनवर्स में माइनस का साइन आता है तो हम क्या करते हैं, कॉस, कॉट और सेक इनको पाई में से माइनस कर देते हैं और बाकी क्या करते हैं, माइनस का साइन बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। तो ये क्या आपके पास टेन इनवर्स है, तो ये माइनस का साइन क्या कर देगा, बाहर निकाल देगा। माइनस का टेन इनवर्स क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब देखो इधर टेन के अंदर वन किसकी वैल्यू होती है, टेन फोर्टी फाइव की, है ना। तो इस जगह क्या लिख सकता हूं मैं, टेन पाई बाई फोर लिख सकता हूं। माइनस का sign as it is, tan inverse tan pi by four. बात क्लियर। अब देखो इधर ये क्या हो गया के पास, टेन इनवर्स टेन एक्स हो गया। क्या हो गया ये, टेन इनवर्स टेन एक्स, है ना। ये किसके बराबर बराबर होता था, एक्स के बराबर, ठीक है। माइनस का साइन एज इट इज और एक्स कितना के पास, पाई बाई फोर। अगर हम देखें ये जो हमारा एंगल आया है ये किसमें आया है, रेडियन के अंदर, और जो हमारे को चार ऑप्शन दे रखे हैं, ठीक है ना, ये किसमें दे रखे हैं, डिग्री के अंदर दे रखे हैं। तो देखो जब हम पाई बाई फोर का मतलब क्या हो गया, फोर्टी फाइव डिग्री, तो कितना आंसर हो गया इसका, कौन सा ऑप्शन ट्रू है, फर्स्ट ऑप्शन जो है आपका वो ट्रू है। Question number two, two tan inverse one upon two is equal to, क्या पूछ रहा है ये कि two tan inverse one upon two जो है वो किसके इक्वल है, है ना। और ये आपके पास एमसीक्यू क्वेश्चन है और इसके चार ऑप्शन दे रखे हैं। देखो इधर अगर हम ऑप्शन को देखें तो ऑप्शन में क्या आ रहा है, कॉस इनवर्स में आंसर आ रहा है। तो देखो इधर अगर हम यहां पर देखें तो कौन सा फॉर्मूला बन रहा है, टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला बन रहा है। देखो इधर कौन से फॉर्मूले की बात करें हम लोग, टू टेन इनवर्स एक्स। देखो टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला कॉस की फॉर्म में होता था क्या, देखो इधर क्या था बोलो, cos inverse one minus x square upon one plus x square. क्या था टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला कॉस की फॉर्म में क्या था, cos inverse one minus x square upon one plus x square. देखो इधर हम यहाँ पर वही फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं टू, है ना। देखो इधर क्या था formula, cos inverse one minus x square, x की वैल्यू कितनी है वन अपॉन टू, जब मैं इसका स्क्वायर करूंगा कितना हो जाएगा वन अपॉन फोर हो जाएगा, upon one plus x square, x की वैल्यू कितनी है वन अपॉन टू, जब मैं इसका स्क्वायर करूंगा कितना हो जाएगा वन अपॉन फोर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इधर अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर जब मैं एलसीएम लूंगा तो कितना आएगा फोर, और नीचे भी कितना आएगा फोर, तो वो कट जाएंगे आपस में। तो मेरे पास बेस्ट तरीका क्या है, इस नंबर को आप इससे मल्टीप्लाई कर लो, इस नंबर को इससे मल्टीप्लाई कर लो।
ऐसे ही इस नंबर को इससे मल्टीप्लाई कर लो और इस नंबर को इससे मल्टीप्लाई कर लो। देखो क्या हो गया, कॉस इनवर्स इसको इससे मल्टीप्लाई करा फोर माइनस वन अपॉन इसको इससे मल्टीप्लाई करा फोर प्लस वन, ठीक है। कॉस इनवर्स आपका एज इट इज, फोर में से वन क्या कितना हो गया थ्री, फोर और वन फाइव। तो देखो इनमें से कौन सा ऑप्शन ट्रू है आपके लिए, इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो आपका ट्रू है। Question number three, if tan inverse three upon four, ये किसके इक्वल दे रखा है, थीटा के इक्वल दे रखा है, और हमें क्या करना है, साइन थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है, और ये आपको ऑप्शन दे रखे हैं, है ना, मतलब एमसीक्यू क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। देखो इधर क्या दे रखा है आपको, tan inverse three upon four, ये किसके इक्वल है, थीटा के इक्वल है। मैं इस टेन इनवर्स को उठा के इधर ले जाता हूँ, इधर आके क्या हो जाएगा, टेन थीटा हो जाएगा। तो tan theta is equal to कितना हो गया, थ्री अपॉन फोर। अब मुझे किसकी वैल्यू चाहिए यहाँ पर, साइन थीटा की वैल्यू चाहिए। देखो साइन का मतलब क्या होता है, पी अपॉन एच होता है। तो देखो अगर हम यहाँ पर देखें तो ये क्या है के पास पी है और ये क्या है के पास बी। अगर मैं एच निकाल लूं तो मैं आराम से साइन थीटा की वैल्यू निकाल सकता हूँ। देखो इधर एच इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, रूट के अंदर है ना, पी का होल स्क्वायर प्लस बी का होल स्क्वायर। रूट आपका as it is P, P कितना है के पास थ्री, जब मैं इसका स्क्वायर करूंगा कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, है ना। बी, बी कितना है के पास फोर, फोर का स्क्वायर कितना हो गया सिक्सटीन, ठीक है। देखो ये कितना हो गया पास, रूट ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है ना। और ट्वेंटी फाइव का जब मैं रूट निकालूंगा कितना आ जाएगा फाइव, तो एच की वैल्यू कितने के पास फाइव आ गई, ठीक है। अब देखो इधर मुझे किसकी वैल्यू चाहिए यहाँ पर, साइन थीटा की वैल्यू चाहिए। साइन का मतलब क्या होता है, पी अपॉन एच, ठीक है। तो साइन का मतलब क्या होता है, मैंने पी अपॉन एच, तो पी, पी कितना है के पास थ्री है, ठीक है ना, और एच कितना है के पास फाइव, ठीक है। तो साइन थीटा इसकी क्या वैल्यू आ गई के पास थ्री अपॉन फाइव आ गई, कितने के पास थ्री अपॉन फाइव। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ इसके आपसे, है ना, इसका जो बी ऑप्शन है वो आपका सही ऑप्शन है। Question number fourth, value of cot bracket के अंदर tan inverse alpha plus cot inverse alpha is, ठीक है ना, इस पूरे की वैल्यू कितनी होगी, है ना। और ये आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। देखो इधर अगर हम यहाँ पर देखें तो ये क्या दिख रहा है आपको, tan inverse alpha plus cot inverse alpha, ठीक है। देखो इधर हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि tan inverse x plus cot inverse x, है ना, अगर दोनों के एंगल सेम है तो ये किसके इक्वल होता था, पाई बाई टू के बराबर, बराबर होता था। क्या पढ़ा था आपने, tan inverse x plus cot inverse x, ये किसके बराबर होता था, पाई बाई टू के बराबर होता था। तो देखो इधर अगर हम देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर दोनों का एंगल सेम है, ठीक है ना। तो ये क्या है आपके पास, tan inverse alpha plus cot inverse alpha हो गया। इसकी जगह आप क्या लिख सकते हो, पाई बाय टू लिख सकते हो, ठीक है ना। तो देखो इधर मैं क्या लिख रहा हूँ, इसकी जगह पर पाई बाय टू लिख रहा हूँ। तो ये कितना हो गया, देखो कॉट नाइनटी हो गया, ठीक है ना। कॉट नाइनटी के लिए कितनी होती है, जीरो होती है। देखो कैसे, अगर हम देखें टेन नाइनटी, टेन नाइनटी होता है इन्फिनिटी, अगर उसका उल्टा कर लें, इन्फिनिटी का उल्टा कितना हो गया, जीरो, ठीक है ना। तो कॉट नाइनटी के लिए कितनी हो गई, जीरो हो गई। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ हिसाब से, सी जो ऑप्शन है आपका वो सही है।